दिवाली पर सबसे ज्यादा महत्व माँ लक्ष्मी की पूजा का होता है। इस दिन सारे परिवार के सदस्य बैठकर माँ लक्ष्मी की पूजा करते हैं। कहा जाता है कि इस दिन माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश की पूजा करने से घर में सुख समृद्धि आती है और घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती। हर साल कार्तिक माह की अमावस्या तिथि पर दिवाली का त्योहार मनाया जाता है। पूरे देश में ये पर्व बहुत ही धूमधाम और हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। इस साल दीपों का ये पावन पर्व 12 नवंबर को है। इस दिन लोग माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश की पूजा करके जीवन में सुख समृद्धि आने की कामना करते हैं। दिवाली की रात घरों को दियों और लाइटों से रोशन किया जाता है। हर तरफ दिवाली की धूम और जगमग करती बत्तियां दिखाई देती हैं। दिवाली पर सबसे ज्यादा महत्व लक्ष्मी पूजन का होता है। दिवाली की रात पूरा परिवार नए कपड़े पहनकर माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश की पूजा करता है। मान्यता है कि इस दिन माता लक्ष्मी की पूजा करने से घर में सुख समृद्धि सदैव बनी रहती है और कभी भी धन की कमी नहीं होती। ऐसे में चलिए जानते हैं दिवाली पर लक्ष्मी पूजन की विधि और महत्व क्या है। दिवाली पर मुख्य रूप से माँ लक्ष्मी और गणेश जी की पूजा की जाती है। ऐसे में पूजा के लिए सबसे पहले पूजा स्थान को साफ करें और चौकी पर लाल या पीले रंग का कपड़ा बिछाएं। फिर इस चौकी पर बीच में मुट्ठी भर अनाज रखें। कलश को अनाज के बीच रखें। कलश में पानी भरकर एक सुपारी, गेंदे का फूल, एक सिक्का और कुछ चावल के दाने रखें। कलश पर पांच आम के पत्ते गोलाकार आकार में रखें। बीच में देवी लक्ष्मी की मूर्ति और कलश के दाहिने ओर भगवान गणेश की मूर्ति रखें। एक छोटी सी थाली में चावल के दानों का एक छोटा सा पहाड़ बनाएं। हल्दी से कमल का फूल बनाएं, कुछ सिक्के डालें और मूर्ति के सामने रख दें। इसके बाद अपने व्यापार, लेखा पुस्तक और अन्य धन व्यवसाय से संबंधित वस्तुओं को मूर्ति के सामने रखें। अब देवी लक्ष्मी और भगवान गणेश को तिलक करें और दीपक जलाएं। इसके साथ ही कलश पर भी तिलक लगाएं। अब भगवान गणेश और लक्ष्मी को फूल चढ़ाएं। इसके बाद पूजा के लिए अपनी हथेली में कुछ फूल रखें। अपनी आंखें बंद करें और दिवाली पूजा मंत्र का पाठ करें। हथेली में रखे फूलों को भगवान गणेश और लक्ष्मी जी को चढ़ाएं। लक्ष्मी जी की मूर्ति लें और उसे पानी से स्नान कराएं और उसके बाद पंचामृत से उन्हें स्नान कराएं। मूर्ति को फिर से पानी से स्नान कराकर एक साफ कपड़े से पोंछें और वापस रख दें। मूर्ति पर हल्दी, कुमकुम और चावल डालें। माला को देवी के गले में डालकर अगरबत्ती जलाएं। नारियल, सुपारी, पान का पत्ता माता को अर्पित करें। देवी की मूर्ति के सामने कुछ फूल और सिक्के रखें। थाली में दिया लें, पूजा की घंटी बजाएं और लक्ष्मी जी की आरती कीजिए। दिवाली पर माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश की पूजा का महत्व। दिवाली के दिन मुख्य रूप से माता लक्ष्मी और भगवान गणपति की पूजा की जाती है। मान्यता है कि दिवाली की रात माँ लक्ष्मी पृथ्वी पर विचरण करती हैं और अपने भक्तों को सुख समृद्धि का आशीर्वाद देती हैं। माँ लक्ष्मी धन की देवी हैं और उनकी पूजा से धन और ऐश्वर्य मिलता है। तो वहीं भगवान गणपति को प्रथम पूजनीय माना जाता है। दिवाली के दिन गणपति के पूजन से मन और मस्तिष्क को शांति मिलती है और बुद्धि के देवता अपने भक्तों को सद्बुद्धि का वरदान देते हैं।